जय माता दी मित्रों 118 दिन बृहस्पति देव वक्री होने जा रहे हैं। इसका प्रभाव कुम्भ राशि पे कैसा पड़ने वाला है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में वक्री होने जा रहे हैं और 118 दिन यानी 9 अक्टूबर से लेकर और अगले साल 4 फरवरी 2025 तक ये वक्री रहेंगे। इसका प्रभाव खासकर बहुत महत्वपूर्ण है ये वक्री होना, और कुम्भ राशि पे कैसा पड़ेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। बृहस्पति शांति के कारक बृहस्पति होते हैं मित्रों, शादी के कारक भी बृहस्पति होते हैं, धन के यानी धन लाभ होगा नहीं होगा उसके कारक भी बृहस्पति होते हैं। साथ ही साथ घर के अंदर शादी के कारक, संतान के कारक बृहस्पति होते हैं, पद प्रमोशन के कारक भी बृहस्पति होते हैं, लंबी यात्रा के कारक भी यानी कि विदेश यात्रा के कारक भी कहीं ना कहीं बृहस्पति होते हैं, पद प्रमोशन के कारक भी बृहस्पति होते हैं। तो यहाँ पर बृहस्पति का वक्री होना कुम्भ राशि के जीवन को हिलाएगा, बहुत तगड़ा हिलाने वाला है, ये याद रखिएगा। अब वो कैसा हिलाने वाला, अच्छी तरह से हिलाएगा या बुरी तरह से, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो ये ये कहीं ना कहीं कुम्भ राशि की कुंडली है, चतुर्थ भाव में दो नंबर लिखा है, वहां पर बृहस्पति बैठे हैं, यहीं पे बृहस्पति वक्री होने हैं। और शास्त्रों में एक सूत्र लिखा है, चतुर्थे भावे वक्री जीवा भौतिक सुखदायका, यानी चतुर्थे भावे वक्री जीवा भौतिक सुखदायका, यानी चतुर्थ भाव में जब भी बृहस्पति वक्री होते हैं तो भौतिक सुख मिलने लग जाता है। अब भौतिक सुख में वाहन का योग होता है, मकान से संबंधित जो बाधाएं चल रही थी वो आपकी दूर होगी, मकान, फैक्ट्री, दुकान खाली पड़े थे वो किराए पे चढ़ जाएंगे, मकान से संबंधित कोई समस्या, कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं खरीद नहीं पा रहे वो हो जाएगा, लोन नहीं हो पा रहा है प्रॉपर्टी खरीदने के लिए वो चीज़ आपकी बनती भी नजर आएगी। साथ ही साथ मतलब कि आ, मकान से संबंधित, वाहन से संबंधित चीज़ों की बाधा आपकी नष्ट होती हुई नजर आएगी। और घर के अंदर जो परिवार के सदस्य हैं उनका शादी का योग नहीं बन पा रहा या अच्छी जॉब नहीं मिल पा रही है पारिवारिक सदस्य को, तो 118 दिन वहां भी आपको रिजल्ट मिलेगा। परिवार में भी कुछ मांगलिक काम, विवाह, शादी, संतान के या फिर जॉब के ही काम आपको दिखाई देंगे। कब से कब तक? 9 अक्टूबर से लेकर और 4 फरवरी 2025 तक ये बृहस्पति का जादू यानी बृहस्पति का जो ये हिलाने वाला पोजीशन है ये आपके लिए बहुत लाभकारी है। बृहस्पति आपकी राशि से द्वितीय भाव यानी धन भाव के कारक और लाभ भाव दोनों के कारक हैं, तो कहीं ना कहीं बृहस्पति का वक्री होना धन को बढ़ा देगा, यानी धन से संबंधित कुछ ऐसी डीलें होंगी, ऐसा टाइप आपका होगा, ऐसा काम कुंभ राशि को मिलेगा जिससे आपको अच्छा धन 118 दिन कमाने का मौका मिलेगा। या फिर पीएफ में आपका धन रुका हुआ है, सरकारी कोई धन रुका हुआ है, वो आपको मिल सकता है। कोर्ट से संबंधित कुछ धन का लाभ आपको मिल सकता है, या कहीं पर आपने इन्वेस्टमेंट की है और वो चीज़ रुकी हुई है आपकी, तो वहां से भी आपको लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर बृहस्पति का धन भाव का कारक होना कुंभ राशि के लिए बहुत लाभकारी है। साथ ही साथ बृहस्पति क्योंकि लाभ भाव के स्वामी है, तो जो भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उससे भी आपको लाभ होगा। तो कुल मिला के बृहस्पति का पोजीशन कुंभ राशि को चमकाने वाला है 118 दिन। तो मित्रों ये तो हमने जनरल प्रेडिक्शन के बारे में बात करी कि जनरल बृहस्पति यहाँ पर बैठे हैं, वक्री होने से ये अच्छा रिजल्ट देंगे। अब आप यदि कुंभ राशि के हैं, आप धन से परेशान हैं, नौकरी नहीं लग पा रही है, शादी नहीं हो पा रही है, विदेश में जाना चाहते हैं या विदेश में कोई काम ही नहीं बन पा रहा, तो आपको क्या करना है, आपको अपनी कुंडली दिखानी है। ये मित्रों जनरल प्रेडिक्शन है, उसके लिए आपको seven two one zero one two four two eight nine जो मेरा नंबर आ रहा है, इस पे आपको नाम, date of birth, time of birth, place of birth मुझे व्हाट्सएप करके अपनी मुख्य प्रॉब्लम भी व्हाट्सएप करें और मुझसे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट लेकर उसका हल्का शुल्क शुल्क भी आपको पे करना पड़ेगा, बहुत मिनिमम शुल्क है, वो आप पे करने के बाद मुझसे टेलीफोनिक बात कीजिए, अपने उपाय कीजिए, बृहस्पति को मनाइए, क्योंकि 118 दिन ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाले हैं, तो चूक मत जाना, याद रखिएगा। आप बृहस्पति की तीन दृष्टियां भी होती है कुंभ राशि वालों, पांचवी, सातवीं और नौवीं। तो पांचवी दृष्टि से देखा जाए तो बृहस्पति यहां पर बैठे हैं, यहां से पांचवी अगर दृष्टि देखा जाए तो आपके अष्टम भाव में है। अष्टम भाव हानि का हाउस होता है। बहुत बार यहां पर अगर शुभ ग्रहों की दृष्टि होती है तो जैकपॉट भी जीवन में लगते हैं। तो अष्टम भाव में ये दृष्टि होने से देखा जाए तो पार्टनर के लिए स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, जो पति पत्नी हैं, जो रिलेशन में है, तो पार्टनर को कहीं ना कहीं करियर में कुछ नुकसान होता हुआ नजर आएगा, पार्टनर को मानसिक तनाव, बीमारी होती हुई नजर आएगी, पार्टनर से अनबन होती हुई नजर आएगी, जो रिलेशनशिप के अंदर है कुंभ राशि वाले, जो पति पत्नी है उनके लिए ये जो पांचवी दृष्टि है ये बहुत अच्छी नहीं है। इसी प्रकार से बृहस्पति की सातवीं दृष्टि, बृहस्पति चतुर्थ भाव में बैठ के आपके दसम भाव यानी प्रोफेशन भाव को देख रहे हैं, ये प्रोफेशन कर्म का भाव है, तो यहाँ पर बैठने से 118 दिन आपको अच्छे प्रोजेक्ट मिलेंगे, नई जॉब के आपको बढ़िया ऑफर मिलेंगे, पद प्रमोशन के आपके योग बनते हैं। साथ ही साथ आपकी बड़ा कॉन्ट्रैक्ट या बड़ी डील, बड़ा tie up international multinational company से हो सकता है। ऑफिस में भी आपकी पावर और कर, कद्र बढ़ जाएगी, क्योंकि बृहस्पति की का जादू आप पे चलेगा, यानी ये बृहस्पति की दृष्टि आपके लिए बड़ा लाभकारी है। इसी प्रकार से बृहस्पति की नौवीं दृष्टि आपके बारहवें भाव में है। बारहवां भाव ऐसे खर्चे का होता है मित्रों, लेकिन ये यात्रा का भी भाव है, तो कहीं ना कहीं आपका स्थान परिवर्तन का योग नजर आ रहा है। तो कुंभ राशि वाले कुछ लोगों को तो अच्छे हो नौकरी के ऑफर मिल जाएंगे तो वो स्थान परिवर्तन कर लेंगे, नौकरी चेंज कर लेंगे। कुछ लोग कुंभ राशि वाले जो किराए पर रह रहे हैं तो कुछ ऐसी घटना होगी कि आपका स्थान परिवर्तन का योग बनता है। साथ ही साथ जो गवर्नमेंट के अंदर है तो भाई उनके भी स्थान परिवर्तन के योग बनते हैं, क्योंकि बृहस्पति की ये दृष्टि आपका स्थान परिवर्तन या आपके प्रोजेक्ट में परिवर्तन कराएं, कराएगा। और बृहस्पति की दृष्टि बारहवां, जैसे मैंने कहा ये खर्चा भाव है, तो सोना चांदी पे आप इन्वेस्टमेंट करेंगे, किसी नए काम में आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, किसी नए काम से प्रेरित होके उसमें आप कुछ इन्वेस्टमेंट करने वाले, कुछ दुकान कुछ प्रोडक्ट पे आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। साथ ही साथ ये विदेश भाव भी है, तो विदेश से से संबंधित काम में आपको सफलता मिलेगी या विदेश यात्रा के आपके योग बनते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो दृष्टि है बारहवें पे जो दृष्टि है नौवीं बृहस्पति की, ये बड़ी लाभकारी है। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, जय माता दी।
जय माता दी भक्तों, मैं पंडित प्रकाश जोशी और आज हम लाइफ चेंजिंग गेम के बारे में बात करना करने वाले हैं कि आप परेशान हैं, आपके कार्य नहीं बन पा रहे हैं या ग्रोथ नहीं हो पा रही है जीवन में, या सफलता का स्वाद नहीं चख पा रहे हैं, तो क्या लाइफ चेंजिंग स्ट्रेटजी होनी चाहिए और किस राशि वाले को क्या लाइफ चेंजिंग, कौन सा रत्न रत्न के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि रत्न अक्सर आपने भी सुना होगा कि 50 लोगों में आपने सुना होगा कि आ, मेरे दोस्त ने मूंगा पहना उसकी नौकरी लग गई, मेरे दोस्त ने पुखराज पहना तो उसकी शादी हो गई, मेरे दोस्त ने नीलम पहना तो उसका लक अच्छा हो गया। तो लाइफ चेंजिंग स्टोन आपके लिए कौन से होते हैं, do and die वाली जब इस सिचुएशन में आप होते हैं तो कौन से रत्न आपकी लाइफ चेंज करेंगे, ये मैं आपको 20 साल के एक्सपीरियंस के बिहाफ पे आपको बताना चाहूँगा। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर यूट्यूब फेसबुक पेज से चुने तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आ, मैं मेरे मैं आपको नॉलेज देता रहूँगा, लेकिन मेरे को भी आत्मबल देने के लिए आपको एक सहयोग करना होगा, आपको मेरे पेज से जुड़ना होगा ताकि मेरे मैं ये वीडियो और अच्छी बना सकूं। देखिए, मेष राशि वालों की बात करें तो मेष राशि वाले अधिकतर खर्चीले होते हैं और कहीं ना कहीं इनका झगड़ा आ जाता है, इनको उनको क्रोध बहुत हो जाता है। तो ऐसे व्यक्ति को अक्सर जो मेष राशि वाले जो व्यक्ति हैं उनको पन्ना बहुत सूट करता है। तो ये मैं पंद्रह मैं बीस साल के एक्सपीरियंस के अनुसार बता रहा हूँ कि प, उनको पन्ना बहुत सूट करता है। तो पन्ना आप पहनिए, लाइफ चेंजिंग गेम आ जाएगा। वृष राशि की जहाँ तक देखें तो वृष राशि के जातक जातिकाओं का दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं रहता, उनकी पर्सनल लाइफ खराब होती है, प्रोफेशनल लाइफ अति उत्तम होती है, लेकिन अक्सर क्या होता है इनके अंदर इतनी ज़्यादा इमोशनलिटी होती है तो ये प्रोफेशन के साथ में पर्सनल लाइफ को भी घुसेड़ देते हैं, जिस कारण से इनके अंदर थोड़ा अहंकार आने लगता है, कहीं ना कहीं पति पत्नी में मनमुटाव होने लगता है। ये अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को को ए अलग अलग नहीं बांट पाते हैं कहीं ना कहीं। बहुत डिफ़िकल्टी होती है इनके लिए। जो पर्सनल लाइफ में, जो इन प्रोफेशनल लाइफ में जो एटीट्यूड होना चाहिए वो कहीं ना कहीं पर्सनल लाइफ में दिखता है, जिस वजह से पर्सनल लाइफ अक्सर ख़राब होती है। बच्चों से संबंध बहुत अच्छे नहीं होते, पति से संबंध बहुत अच्छे नहीं होते। हालांकि आपने संघर्ष करके एक मुकाम पे पहुंचे हैं, लेकिन पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ अलग होनी चाहिए, जो मैंने 20 साल में देखा है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, ऐसे में आपको डायमंड पहनना चाहिए। डायमंड आपके लिए लक्की चार्म है, आपके लिए ऐसा लाइफ चेंजिंग स्टोन है जो कि आपकी ज़िंदगी को स्वर्ग बना देगा। अब मिथुन राशि की बात कर लेते हैं। मिथुन राशि वालों के अंदर सबसे बड़ी ड्रॉबैक पता क्या होती है, काम होने से पहले ये गिना देंगे कि मेरे ये पायलट प्रोजेक्ट चल रहे हैं, मेरे ये पायलट प्रोजेक्ट चल रहे हैं, आ, मैं ये काम करता हूँ। मतलब ये खूब प्रोफेशनल होने की और वाचाल शक्ति तो भगवान ने इनको बहुत ही अच्छी दी है मिथुन राशि वालों को। तो ये बता देते हैं होने से पहले ही, एक परसेंट होता नहीं है काम, ये बता देते हैं। अक्सर मिथुन राशि वाले, एक, एक बड़ी बात बताऊं कि अक्सर मिथुन राशि वाले कम वाणी में तो प्रभावशाली होते हैं, लेकिन ल, आ, इनका जो लक है वो 40 साल के बाद अच्छा काम करता है। इसका कारण क्या है, 40 साल के बाद इनको नॉलेज आती है कि, कि जो हम जो काम है जो होने वाले हैं, जब तक 100% ना हो जाए तब तक हमें बताने नहीं चाहिए। अक्सर ये बहुत बड़ा चढ़ा के चीज़ों को बताते हैं, फिर वो झूठ पकड़ा भी जाता है, परिवार में भी बदनामी होती है, लोग भी कहते हैं कि ये बोलता है व्यक्ति, ये करता कुछ नहीं है। तो इसलिए इनके लिए जो लाइफ चेंजिंग मैंने जो स्टोन देखा है वो इनके लिए मोती देखा है। मोती अगर ये पहने तो लाइफ चेंजिंग, और तर्जनी उंगली में ये पहने तो इनका लाइफ चेंजिंग हो जाएगा। या पुखराज भी पहन सकते हैं, पुखराज बजट में आ जाए तो पुखराज पहन लीजिए, वो भी अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वाले मीठे होते हैं, बड़े मीठे होते हैं कर्क राशि वाले, बहुत मिठास रहते हैं, आनंद इनको अच्छा लगता है, खेल इनको अच्छा लगता है, इनको आनंद वाली चीज़ें बहुत अच्छा लगता है। आर्टिस्टिक नेचर के होते हैं, थोड़ा सा बचपना भी ज़्यादा होता है इनके में। बहुत लाइफ बड़ी होने के बाद भी, उम्र बड़ी होने के बाद भी दिल तो बच्चा है जी कहते हैं ना, दिल से बचपना नहीं जाता है कहते हैं। तो बहुत बार क्या होता है कि ऐसे व्यक्ति काम में बहुत ज़्यादा लापरवाह होते हैं, काम में बहुत उम्र तक डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि मुझे एक्चुअली में करना क्या चाहिए, मुझे शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, मुझे रिलेशन में चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए। इस वजह से इनकी इन, इनकी ग्रोथ कभी कभार ख़राब भी हो जाती है। हालांकि जिस प्रोफेशन में होते हैं, प्रोफेशनल बहुत अच्छे होते हैं, प्रोफेशनल में कोई कमी नहीं है, लेकिन निर्णय शक्ति या किसी काम को लाइटली समझने की वजह से दिक्कत आती है। अब ऐसे में आपके लिए जो लाइफ चेंजिंग स्टोन है, जो ज़्यादातर देखा है, नीलम आपके लिए लाइफ चेंजिंग स्टोन है। आप नीलम पहनिए, आपको लाभ होगा।
सिंह राशि की बात कर लेते हैं। सिंह राशि वालों में देखा जाए तो सिंह राशि वाले सबसे ज़्यादा जो इनके लिए वो होती है, इनकी वाणी बड़ी प्रखर होती है। लैक ऑफ नॉलेज, अध्यात्म के बारे में नॉलेज, पॉलिटिक्स के बारे में नॉलेज, खेत के बारे में नॉलेज, टेक्निकल के बारे में नॉलेज, नॉलेज बहुत गजब है। लेकिन दिक्कत कहाँ पर आती है? दिक्कत सिंह राशि वालों को दिक्कत ये आती है, कहीं ना कहीं वो क्या करते हैं कि दूसरे पे इम्प्रेशन जमाते हैं और इम्प्रेशन जमाने के चक्कर में नेगेटिविटी ले लेते हैं, जिसका प्रभाव उन पे नहीं पड़ता है, आप पे नहीं पड़ेगा कोई प्रभाव। जो आप पहनावा बहुत अच्छा पहनते हैं, अगर आप ब्रांडेड कपड़े पहनते हैं, दिखावा ज़्यादा करते हैं, घर को आलीशान बनाते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है, आप बनाइए। लेकिन जो आप बोलते हैं, जो आप फेंकते हैं कि मुझे ब्रांडेड ही चीज़ अच्छी लगती है, मैं यही खाऊंगा, मैं वो ही पीऊँगा, तो कभी कभार क्या होता है किसी गरीब व्यक्ति को वो चीज़ बुरी लग जाती है, उसका प्रभाव आप पे नहीं पड़ता। अक्सर सिंह राशि वालों के बच्चे स्ट्रगल करते हैं या उनकी महिलाएं अक्सर बीमार रहती हैं। ये मैं एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, जो मेरा 20 साल का एक्सपीरियंस रहा है। तो ऐसे में इनको क्या करना चाहिए, इनको गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए। गायत्री मंत्र का ये यदि जाप करेंगे तो अच्छा रहेगा। और लाइफ चेंजिंग स्टोन इनके लिए पन्ना ही है, पन्ना इनको बहुत लाभकारी होता है, पन्ना जरूर पहनना चाहिए। कन्या राशि की बात करें, कन्या राशि वाले लोग भावुकता वाले होते हैं, थोड़ा उनके अंदर डर भी होता है, डर थोड़ा रहता है। प्रोफेशन में ये डर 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 के रहते हैं कि भाई आगे क्या होगा, आगे की प्लानिंग कैसी होगी, और कहीं ना कहीं थोड़े मतलबी भी होते हैं कन्या राशि वाले। कहीं ना कहीं देखिए सामाजिक क्षेत्र में बढ़ चढ़ के हिस्सा नहीं लेते आप लोग, अपने से मतलब रखते हैं, तो कहीं ना कहीं उसका प्रभाव पड़ता है। देखिए आप किसी की हेल्प नहीं करेंगे तो कोई भी आपकी हेल्प नहीं करेगा, याद रखिएगा। बुरे समय में, अच्छे समय में तो देखिए कहते हैं ना, सुख में सिमरन सब करे, सुख में तो सभी सिमरन करते हैं। तो इसलिए कहते हैं कि बुरे टाइम में भी आपको मतलब ही नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं ये क्या करते हैं, कहीं ना कहीं इनके अंदर एक नेगेटिव पॉइंट है जो कन्या राशि के अंदर, इधर की बात उधर करना, किसी की गोपनीय बात कोई विश्वास करके आपको बता रहा है, आप दूसरे को बता रहे हैं, तो ये ठीक बात नहीं है। और इस चीज़ को आप सुधारें, कहीं ना कहीं आप बहुत फंसेंगे। जब ऐसा व्यक्ति फंसता है तो बड़े व्यक्ति का हाथ उड़ जाता है उसके ऊपर से, जो छत्र छाया रहती है वो निकल जाती है। तो आप अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव इम्प्रूव करें, उसके लिए आपके लिए लकी स्टोन रहेगा आपके लिए माणिक। माणिक रत्न यदि ऐसे व्यक्ति पहने तो इनके लिए लाइफ अच्छी रहेगी। चाटुकारिता से लाइफ नहीं बनती, क्वालिटी से लाइफ बनती है, याद रखिएगा। और क्योंकि मैं इस वीडियो में आपकी सच्चाई बता रहा हूँ तो आपको बुरा भी लगे तो कोई बात नहीं, आप कमेंट में कुछ भी लिखें, लेकिन मैं आपके अंदर की आत्मा को झिझोड़ दूंगा, क्योंकि 20 साल का एक्सपीरियंस वेल विशर हूँ मैं आपका। तुला राशि की बात करें तो तुला राशि वाले ख्याली दुनिया में ज़्यादा रहते हैं। मैंने देखा है कि ख्याली दुनिया में ज़्यादा रहते हैं, हकीकत में रहते नहीं हैं। दूसरों की हेल्प नहीं करते, अपने से मतलब रखते हैं, इसलिए लोग भी इनको कुछ अच्छा नहीं मानते हैं। कारण क्या है, इनकी सोच कुछ समझ में नहीं आती लोगों को। जो मैं 20 साल का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, सोच समझ में नहीं आती इनकी। अटपटा सा स्वभाव, अपने में ही उलझा रहना, अपनी ही बड़ाइयाँ चाहना, दूसरे से ईर्ष्या करना, मैं ही ठीक हूँ ये मानना, किसी को हिस्सा नहीं देना, ये चीज़ कहीं ना कहीं आज नहीं तो 10 साल बाद लोगों को पता चल जाएगी। ज़्यादातर आजकल लोग बुद्धिमान हो गए हैं, इसलिए दो साल से ज़्यादा आपके साथ में किसी की भी मित्रता, कोई भी रिलेशन जीवन में किसी का रहेगा ही नहीं। आपको हमेशा लगेगा कि लोगों ने आपको धोखा दिया है, लेकिन अक्सर होता ही है कि आपने लोगों को धोखा दिया है, आपने लोगों की वेल विश पूरी नहीं की है, तो इसलिए आपको ऐसा लगेगा कि आपने लोगों को धोखा दिया, ये बात सही नहीं है। तो इन लोगों के लिए लाइफ चेंजिंग स्टोन कौन सा रहता है? इनके लिए लाइफ चेंजिंग स्टोन पुखराज रहता है, पुखराज इनको पहनना चाहिए। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वाले थोड़े हटीले स्वभाव के होते हैं, प्रोफेशनल तो होते ही होते हैं, प्रोफेशनल होते हैं, बहुत बार डॉक्टर भी होते हैं, वकील भी होते हैं, न्यायाधीश भी होते हैं, बहुत बड़े बड़े प्रोफेशनल होते हैं। क्योंकि प्रोफेशनल तो आप प्रोफेशनलिज्म तो वृश्चिक राशि वालों में कूट कूट के बड़ा होता है और दिमाग भी बड़ा कूट कूट के भरा होता है। अब दिक्कत कहाँ आती है, क्यों ये प्रोफेशन में सक्सेस नहीं हो पाते? बहुत ज़्यादा बुद्धि लगाते हैं, बहुत ज़्यादा आर्गूमेंट करते हैं किसी से बहुत ज़्यादा। अब मान लीजिए कोई, मैं ज्योतिषाचार्य हूँ, मुझे एक्सपीरियंस है, मैंने पढ़ा है, आप मेरे से ही आर्गूमेंट करने लगे तो, तो आपका भला होगा? नहीं होगा। इसी प्रकार से किसी भी अनुभवी व्यक्ति का इसका आदर करें। आ, हर परिस्थिति के अनुसार व्यक्ति को अपनी वाणी को अलग-अलग रूप में ढालना पड़ता है, वो चीज़ आपकी समझ में नहीं आती है। तो कहीं ना कहीं आपकी बॉस से नहीं बन पाती है, कहीं ना कहीं आप आर्गूमेंट लोगों से करते हैं, इस वजह से आपको दिक्कत आती है और सक्सेसफुल नहीं होता है, नौकरी में सक्सेसफुल नहीं होते। अधिकतर नौकरी दो साल तीन साल में चेंज हो जाती है। क्रोध आप में रहता है, क्रोध रहता है, दूसरा बैड हैबिटें भी हो जाती हैं। अब वो तो मैं क्या बताऊं, आप खुद जानते हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना, आपके लिए जो लाइफ चेंजिंग स्टोन है, आपके लिए मोती और मूंगा लाइफ चेंजिंग स्टोन है, वो आपको पहनना चाहिए और उसको पहने तो आपके लिए अच्छा रहेगा। धनु राशि की बात कर लेते हैं। देखिए धनु राशि वैसे तो अच्छी है, लेकिन इनके अंदर ना घमंड बहुत ज़्यादा होता है, डोमिनेटिंग बहुत होते हैं धनु राशि वाले, किसी की बात सुनने ही नहीं देते और अपनी जबान खोलते हैं तो हमेशा नेगेटिविटी, हमेशा नेगेटिविटी होती है। चाहे तो दूसरे की बुराइयां करेंगे, चाहे दूसरे से दूसरे की बुराइयां करेंगे, नेगेटिविटी, नेगेटिव, नेगेटिव कहते हैं इनको। तो नेगेटिव होते हैं, इसलिए क्या है कि लोग इनसे ज़्यादा घुलना मिलना पसंद नहीं करते हैं। और जब इनके अंदर पैसा होता है तो अहंकार भी बहुत ज़्यादा करते हैं धनु राशि वाले, तो उससे बचना चाहिए। और ये व्यापार में कभी सफल नहीं होते हैं।
जॉब करते हैं, जॉब में भी बहुत आगे तक नहीं बढ़ पाते हैं क्योंकि बिकॉज ऑफ योर नेचर, आपका जो नेगेटिव सोच सोचने का जो नेचर है वो आपको आगे नहीं बढ़ा पाएगा। इसलिए आप आपके लिए जो लाइफ चेंजिंग स्टोन है वो पन्ना बहुत लाभकारी होता है। धनु राशि में मैंने देखा वो काफ़ी हद तक ग्रोथ देता है। मकर और कुंभ राशि दोनों की एक साथ बताऊंगा। देखिए, मकर और कुंभ राशि की अगर हम बात करते हैं तो मेहनती होते हैं। मकर राशि वालों में खासियत है कि उनको क्या है, मकर राशि और कुंभ राशि वैसे तो शनि की राशियां हैं, लेकिन दोनों के नेचर अलग है। मकर राशि वाले क्या होते हैं, मकर राशि वाले अच्छे होते हैं, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है जब इनकी शादी होती है। शादी होने के बाद इनका ब्रेन वॉश होने लगता है और करियर में ये सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। कहीं ना कहीं इनके कुछ ऐसे यार मित्र दोस्त मकर राशि वाले के बन जाते हैं कि ये जो व्यक्ति जो जिस व्यक्ति ने इनको आगे बढ़ाया है, पद प्रमोशन दी है, जिन्होंने इनको ग्रोथ दी है, उसको भूल जाते हैं, फिर वो उनका अपना हो जाता है, चाहे माता पिता ही हो, माता पिता को भूल जाते हैं, वाइफ के अपने हो जाते हैं, वहाँ उनका ड्रॉबैक शुरू हो जाता है। तो मकर राशि वाले अपनी बुद्धि से काम करें, ये याद रखें कि बुद्धि, क्योंकि इनकी बुद्धि शादी से पहले तो अच्छी होती है, शादी के बाद बिल्कुल डल हो जाती है, जो मैंने देखा है। तो ऐसे लोगों के लिए नीलम बहुत सूटेबल है और आप नीलम पहने। कुंभ राशि वालों में उलट होता है। कुंभ राशि वाले तो शादी के बाद देखिए ये तो रिश्तों को भी नहीं छोड़ते हैं, रिश्तों में भी राजनीति करते हैं, आ, काम में तो करते ही करते हैं, रिश्तों में भी राजनीति करते हैं। पैसे तो बहुत दिल के अच्छे होते हैं, अच्छे होते हैं, स्वभाव के भी अच्छे होते हैं, लेकिन जब अपने ऊपर पड़ती है, जब अपने ऊपर पड़ती है या अपने काम या अपने अवसर आते हैं तो ये अपना रंग दिखा देते हैं। अक्सर मैंने देखा है धार्मिक कामों में सपोर्ट नहीं करते बल्कि विरोध ज़्यादा करते हैं। किसी भी सामाजिक कार्य में इनकी अपनी राय होती है और वो सारे काम को चौपट कर देती है। तो किसी भी आंदोलन में इन राशि वालों को नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये डिस्ट्रॉय का काम करते हैं। बाकी जीवन में सफल क्यों नहीं होते, जब ये बिजनेस करते हैं तो बड़ी चालाकी से कोशिश करते हैं कि भाई मेरा बिजनेस सफल हो जाए, और बड़ी चालाकियाँ, बड़े उल्टे सीधे काम अपनाते हैं और उससे सफलता नहीं मिलती है, क्योंकि चालाकी से कोई भी बिजनेस नहीं किया जा सकता। बेवकूफ़ आजकल जनता बहुत समझदार है, चालाकी से तो बिल्कुल भी कोई भी व्यापार ना तो पहले किया जा सकता था ना अब किया जा सकता है। सिर्फ व्यापार होता है अपने गुणवत्ता से, अपने कैलिबर से से व्यापार होता है। इनके लिए लाइफ चेंजिंग जो स्टोन की बात करें तो रूबी इनके लिए लाइफ चेंजिंग होता है। रूबी पहनने से इनको बहुत चेंजेस आते हैं। बात करें मीन राशि वालों की, मीन राशि वाले ईर्ष्या बहुत करते हैं अपने परिवार में, अपने रिलेशन वालों से बहुत ईर्ष्या करते हैं आप लोग। मीन राशि वाले परिवार को छोड़ भी नहीं सकते और परिवार में दुखी भी रहते हैं। मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा रहता है, डिप्रेशन बहुत रहता है और दूसरे को तो ये बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। अगर इनके परिवार में कोई आए और दूसरे की बड़ाई करे तो ये बिल्कुल ही इनको पसंद नहीं होती है। खासकर महिलाओं की बात कर रहा हूँ, इनको तो बिल्कुल पसंद नहीं होती है। बाकी पति पत्नी में अक्सर मतभेद होता है और मतभेद का कारण क्या होता है, जो भी मीन राशि का होगा उसकी गलती ज़्यादा होगी, वो उनकी उम्मीदें लोगों से ज़रूरत से ज़्यादा होती हैं, ज़रूरत से ज़्यादा उम्मीदें होती हैं, जिस कारण से ये क्या होता है। और एक वाणी, वाणी में इनकी कहीं ना कहीं नियंत्रणता नहीं रहती है, नियंत्रण नहीं रहता है वाणी में, इस, इसलिए किसी को भी कभी भी कुछ भी बोल देंगे, समय नहीं देखेंगे, टाइम नहीं देखेंगे, तो कभी भी आप किसी को भी कभी भी कुछ भी बोलने, बोल देते हैं मीन राशि वाले, तो समझ लीजिए कि आपका टाइम वहीं से ख़राब हो गया, चाहे आपका समय कितना ही अच्छा हो। अगर आप राजा के सामने उठ उठपटांग बात करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि वो <laughs> कहीं ना कहीं आपके लिए नेगेटिव ही होगी। इनके लिए लाइफ चेंजिंग जो स्टोन होता है वो पुखराज और मोती होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको 20 साल के एक्सपीरियंस की बात करी है और ये मेरे ओपिनियन है और आप, आप 20 साल की जो रिसर्च की है उसको लेके आया हूँ। और जो किताब में लिखी हुई बातें होती है अक्सर वो किताबों की बातें ही होती है, वो प्रैक्टिकल में कहीं नज़र नहीं आती है। ये प्रैक्टिकल थ्योरी है। नेगेटिव पॉइंट इसलिए बताएँ कि नेगेटिव से आदमी पॉजिटिव की ओर जा सकता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे और आपके साथ में या किसी के साथ में ऐसा हो रहा हो तो शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को लाइक ज़रूर करें।